आइए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में ये सीखेंगे कि आप कैसे Department of Post यानी कि india post जो है या फिर जिसको अपन बोलते हैं भारतीय डाक सेवा, उनके पास अपनी शिकायत कैसे भेज सकते हैं। जैसे समझ लीजिए फ्रेंड्स कि आपने कोई Speed Post किया है या फिर Registered Letter भेजा है या फिर समझ लीजिए Money Order भेजा है और समझ लीजिए कि आपने भेज दिया और जिसको आपने भेजा उसको नहीं मिला, या फिर समझ लीजिए आप जब अपना ट्रैकिंग स्टेटस चेक कर रहे हैं तो आपको कुछ ऐसा दिख रहा है कि आ, वो कहीं पर अटका हुआ है या फिर समझ लीजिए बहुत ही ज़्यादा डिले हो रहा है। तो जो भी हो रहा है, मतलब जो भी आपको समस्या आ रही है उससे रिलेटेड कैसे अपन Department of Post के पास अपनी शिकायत भेज सकते हैं, तो उसको इस वीडियो के माध्यम से आज अपन जानेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूँगा कि जब आपने Money Order भेजा है या फिर Speed Post किया है या फिर Registered Letter भेजा है और उसके बाद समझ लीजिए आपको कुछ प्रॉब्लम आ रही है, तो सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा, बोलूँगा कि कुछ दिन आप वेट कीजिए। जैसे समझ लीजिए आप न्यू दिल्ली में हैं और आप चेन्नई लेटर भेज रहे हैं, तो आप आ, Speed Post कर रहे हैं समझ लीजिए, तो आप कम से कम एक हफ्ते का तो टाइम दीजिए। वैसे इतना टाइम नहीं लगता Speed Post में, पर फिर भी आप पकड़ के रखिए कि एक हफ्ता तो टाइम आप दीजिए। अगर समझ लीजिए एक हफ्ते बाद भी जिसको जिनको आपने Speed Post किया था उनको नहीं मिल रहा है, तो उस केस में आप ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाइए Department of Post की, india post dot G O V dot in पे, और ये जो कंप्लेंट रजिस्ट्रेशन पेज है यहाँ पर आप अपनी कंप्लेंट रजिस्टर कीजिए। तो देखिए इस पेज की लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे डाल दी है, तो आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन एक बार ज़रूर चेक कर लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं कैटेगरी जो मतलब मेरी कंप्लेंट की कैटेगरी है वो है मेल सर्विसेज की। उसके बाद आ, मेल सर्विसेज जैसे ही मैं सेलेक्ट करूँगा तो सर्विस पूछेगा कि आ, क्या प्रॉब्लम है। तो जैसे समझ लीजिए कि मैं यहाँ पर Speed Post Letters ये सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब उसके बाद टाइप पूछ रहा है। टाइप का मतलब ये हुआ कि आ, आपको क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो देखिए delay in delivery of articles, ये लगभग सभी को प्रॉब्लम रहती है। अब देखिए यहाँ पर पूछ रहा है कि बुकिंग ऑफिस डिटेल्स, वो या तो डोमेस्टिक हो सकता है या फिर इंटरनेशनल हो सकता है। तो देखिए अगर आप डोमेस्टिक सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर आपको बुकिंग ऑफिस डिटेल्स डालना पड़ेगा। तो देखिए जैसे मैं यहाँ पर अपने शहर का पिन कोड डालता हूँ और बुकिंग ऑफिस डिटेल्स सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो देखिए मैं ये वाला ऑफिस सेलेक्ट कर ले रहा हूँ।
अब उसके बाद रिसीवर ऑफिस डिटेल, मतलब जैसे समझ लीजिए आपने यहाँ से समझ लीजिए भोपाल भेजा लेटर, तो वो या तो डोमेस्टिक में आएगा या फिर समझ लीजिए कि आपने अगर कोई इस पोस्ट को किसी फॉरेन कंट्री में भेजा है तो आप इसको यहाँ पर इंटरनेशनल भी सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप इंटरनेशनल सिलेक्ट करते हैं तो आपको यहाँ पर जिस कंट्री में मैं भेजा था, ऑफिस नेम, आर्टिकल नंबर, ये सब डालना पड़ेगा। तो फ़िलहाल मैं अभी डोमेस्टिक आपको समझा देता हूँ। तो देखिए डोमेस्टिक जब आप सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपको पूछेगा post office का नाम क्या है या फिर किस शहर में आपने भेजा था। तो देखिए मैं यहाँ पर भोपाल का पिन कोड डालता हूँ और सर्च करता हूँ और देखता हूँ कि कौन सा post office इसके अंडर में आता है। तो देखिए ये मैंने समझ लीजिए ये आनंद नगर भोपाल, इसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, आप जब Registered Post करते हैं या फिर Speed Post करते हैं तो आपको आर्टिकल ट्रैकिंग नंबर मिलता है। तो आप इसको आर्टिकल ट्रैकिंग नंबर सही सही जो आपकी रसीद में प्रिंट है उसको यहाँ डाल दीजिए। और ये केस सेंसिटिव है, जैसा आपकी अल्फ़ा न्यूमेरिक कैरेक्टर्स या जैसा भी आपके रसीद में प्रिंट है आपको वैसा ही लिखना है। आप कीबोर्ड में मतलब आप जैसे कैपिटल में लिखा है तो आप उसको स्मॉल नहीं कर सकते, या फिर अगर स्मॉल में लिखा है तो कैपिटल नहीं कर सकते। तो ये केस सेंसिटिव है, इस बात का ध्यान रखिए। ट्रांजैक्शन डेट, जिस तारीख को आपने अपनी Speed Post किया था या Registered Post किया था या फिर Money Order किया था, जो भी किया था, उसका ट्रांजैक्शन डेट भी आपके रसीद में प्रिंट होगा, तो उसको आप यहाँ पर इस कैलेंडर के माध्यम से सिलेक्ट कर दीजिए। अब उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ डिस्क्रिप्शन दीजिए। डिस्क्रिप्शन मतलब आपकी क्या परेशानी है, तो जो भी आप यहाँ पर लिखेंगे उसको ध्यान से लिखिए कि जैसे समझ लीजिए आपका बहुत दिनों से Speed Post अटका हुआ है, या फिर समझ लीजिए पंद्रह दिन हो गए हैं पर आज तक Speed Post आपको आ, मतलब जिनको आपने भेजा था उनको मिला ही नहीं है। तो जो भी आपकी परेशानी है इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स, इसके बाद आपको आ, जो आप कंप्लेंट रजिस्टर करवा रहे हैं आ, तो आपको यहाँ पर अपनी पूरी डिटेल्स डालनी है। तो देखिए यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें पूछी हुई है, first name, last name, email address, country, state, city, pin code, mobile number. तो देखिए मोबाइल नंबर अपना आ, ये सही तरीके से डालिएगा, क्योंकि हो सकता है post office आपको फ़ोन करे अगर उनको लगेगा तो। और ये एड्रेस भी सही तरीके से आप एंटर कीजिए कि इन केस अगर post office को आपको कांटेक्ट करना रहे तो वो आपको कांटेक्ट कर सके। उसके बाद फ्रेंड्स एड्रेस, एड्रेसी डिटेल, मतलब जिनको आपने लेटर भेजा था या जिनको आपने कंसाइनमेंट भेजा था और जिनको नहीं मिला है अभी तक, उनका क्या डिटेल्स है, तो उनका भी पूरा ये डिटेल आप डाल दीजिए। पिन कोड ध्यान से डालिएगा और मोबाइल नंबर भी ध्यान से डालिएगा, सही तरीके से डालिएगा।
क्योंकि अगर इनकेस अगर वहाँ के post office को, मतलब जिस सिटी में आपने भेजा था वहाँ के post office को इनको कांटेक्ट करना रहा तो इनके पास सही इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए एड्रेस और मोबाइल नंबर की। तो इस बात का आप ध्यान रखिए। अपलोडिंग सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स, अगर आपके पास कोई रसीद वगैरह है तो उसको आप एक फ़ोटो खींच लीजिए और अटैच कर दीजिए ये चूज़ फाइल ऑप्शन करके। और इन केस समझ लीजिए अगर आपके पास और कोई सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट है आपके कंसाइनमेंट से रिलेटेड, तो उसकी भी फ़ोटो खींच के आप यहाँ पर अटैच कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर लिखा है कैप्चा, तो कैप्चा डालिए, सबमिट बटन पे क्लिक कीजिए, आपकी कंप्लेंट सबमिट हो जाएगी। और आप थोड़ा फिर टाइम दीजिए post office को एक्ट करने के लिए, ताकि आपकी जो मतलब कंप्लेंट है उस पर india post काम कर सके। आपका जो शहर का post office, मतलब जहाँ से आपने कंसाइनमेंट भेजा था वहाँ का post office और बीच के post office जहाँ से मतलब आपका लेटर या कंसाइनमेंट बीच के जिन जिन post office से निकलते हुए गया और फाइनल post office, तो इन लोग आपस में कांटेक्ट वगैरह करेंगे और देखेंगे कि आपका क्या प्रॉब्लम है या आपका लेटर कहाँ अटका हुआ है या गुम गया है या जो भी है। तो आपको आ, कुछ दिन के अंदर इन लोगों की तरफ से रिस्पांस मिल जाना चाहिए। पर जैसे समझ लीजिए कि फ्रेंड्स अगर आप आ, मतलब आपने यहाँ पर भी एक रजिस्टर कर दिया कंप्लेंट और बहुत दिन बीत गए, आपको आ, कोई भी resolution या रिप्लाई नहीं मिल रहा है, आपकी प्रॉब्लम वैसी की वैसी अटकी हुई है, तो अब मैं आपको बताऊंगा कि अब आप मिनिस्ट्री के पास, यानी कि देखिए अपना जो Department of Post है वो Ministry of Communication Government of India के पास आता है। तो Ministry of Communication Government of India का Department of Post जो डिपार्टमेंट है, यानी कि अपन अब डायरेक्ट अपनी कंप्लेंट भेज देंगे न्यू दिल्ली, तो मतलब अपन बहुत बड़े लेवल पे देंगे अपनी कंप्लेंट को। तो फिर जब इतने टॉप से जब उनको कहा जाएगा कि आपकी जो प्रॉब्लम है इस पर काम क्यों नहीं हो रहा है जबकि आपने कंप्लेंट रजिस्टर करवा दिया है, तो जब उनकी तरफ से न्यू दिल्ली से जब प्रेशर आएगा तो आपकी हो सकता है बहुत हाई चांसेस है कि शिकायत जो भी है वो दूर कर दी जाए। तो देखिए Department of Post के पास अगर आपको शिकायत भेजनी है तो आपको आना होगा pgportal.gov.in पे, इस ऑफिशियल वेबसाइट पे। और आ, बस आप एक बात का ध्यान रखिए कि आपको जो अपनी कंप्लेंट भेजनी है वो भेजनी है Department of Posts के पास, यानी कि डीओपी के पास। तो फ्रेंड्स अगर आपको pgportal.gov.in पे अपनी शिकायत रजिस्टर करना है तो उस केस में सबसे पहले आपको इस साइट पे आके अपना अकाउंट बनाना होगा। तो फ्रेंड्स इसके पहले अकाउंट बनाना ज़रूरी नहीं था, पर अभी पिछले कुछ महीने पहले लोगों ने अपने साइट में कुछ चेंजेस किए हैं और अब रजिस्ट्रेशन कंपलसरी हो गया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख रहे होंगे क्लिक here to register लिखा हुआ है, इस पर आप क्लिक कीजिए। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप को अपनी डिटेल्स डालनी होगी। तो जो भी डिटेल्स यहाँ पूछी है उसको आप सही तरीके से भरिए, गलत डिटेल या इनएक्यूरेट डिटेल मत भरिए, हो सकता है नहीं तो आपको प्रॉब्लम हो। तो देखिए यहाँ पर आपको अपना नाम, पता, phone number, mobile number, email address और ये सब और भी कुछ चीज़ें डालनी है जो यहाँ पर इस फॉर्म में पूछी हुई है। और फ्रेंड्स यहाँ पर एक चीज़ और ये है कि आपको जो अपना लॉगिन आईडी है यहाँ पर अपना सिलेक्ट करना पड़ेगा कि आप अपने ईमेल एड्रेस को अपना लॉगिन आईडी बनाना चाहते हैं कि अपने मोबाइल नंबर को अपना लॉगिन आईडी बनाना चाहते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप ईमेल एड्रेस को अपना लॉगिन आईडी बनाना चाहते हैं जो आप यहाँ पर डालेंगे तो इस ईमेल एड्रेस को सिलेक्ट कीजिए। इनकेस अगर आप अपने 10 डिजिट मोबाइल नंबर को अपना लॉगिन आईडी बनाना चाहते हैं तो फिर यहाँ पर एंटर कीजिए 10 डिजिट मोबाइल नंबर, उसके बाद ये मोबाइल नंबर को अपना लॉगिन आईडी बनाइए। इस फॉर्म को पूरा भरने के बाद फ्रेंड्स आप सबमिट बटन पे क्लिक कीजिए। सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स अगर आपका जो भी आपने डिटेल डाली है वो सही है तो आपके ईमेल एड्रेस पे और मोबाइल नंबर पे कुछ वेरिफिकेशन लिंक भेजी जाएगी। जैसे फॉर एग्जांपल मैं बताना चाहूँगा कि जब आप यहाँ पर जो भी ईमेल एड्रेस अपना यूज़ करेंगे उस पर एक वेरिफिकेशन लिंक आएगी और आपका जो मोबाइल नंबर है उसमें एक वन टाइम पासवर्ड आएगा जिसको आपको अपने अकाउंट में पहली बार लॉगिन करते समय एंटर करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जब आप सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके ईमेल एड्रेस पे एक वेरिफिकेशन लिंक जाएगी और आपके मोबाइल नंबर में एक वन टाइम पासवर्ड या फिर मोबाइल वेरिफिकेशन पासवर्ड जाएगा। तो फ्रेंड्स ईमेल एड्रेस में जो आपके वेरिफिकेशन लिंक गई है उसको आपको क्लिक करना है और अपने ईमेल एड्रेस को वेरीफाई करना है इस साइट के साथ। और आपके मोबाइल नंबर पे जो एक वन टाइम पासवर्ड आया है या फिर मोबाइल वेरिफिकेशन पासवर्ड आया है तो उसको आपको जब आप पहली बार अपने अकाउंट पे pgportal.gov.in के अकाउंट पे लॉगिन करेंगे तो उस मोबाइल वेरिफिकेशन कोड को डालना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स ईमेल एड्रेस और मोबाइल वेरिफिकेशन कोड डालना बहुत ज़रूरी है, बिना इनके आपका अकाउंट एक्टिवेट नहीं होगा। तो आप अपना मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस सही तरीके से डालिए और आपको यहाँ पर अपना अब जो लॉगिन करना है यहाँ से करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपने अगर अपना यूज़र नेम, ईमेल एड्रेस रखा होगा तो ईमेल एड्रेस यहाँ पर डालिए। अगर आपने मोबाइल नंबर डाल रखा होगा तो आपने यूज़र नेम की फील्ड में ये जो दिख रही है इसमें मोबाइल नंबर डालिए। पासवर्ड जो भी आपने रखा होगा उसको यहाँ पर डालिए। यहाँ पर सिक्योरिटी कोड डालिए, ये जो कैप्चा दिख रहा है three nine six five eight five four, इसको यहाँ पर टाइप कीजिए और लॉगिन कीजिए। आपके केस में हो सकता है कैप्चा कुछ और दिखेगा।
एक बार जब आप लॉगिन हो जाएंगे फ्रेंड्स तो आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस आपके ब्राउज़र पे दिखेगा। तो यहाँ पर देखिए आपको अब अपनी कंप्लेंट रजिस्टर करनी है। तो यहाँ पर देखिए लॉज पब्लिक ग्रीवेंस लिखा है, इस पर आप क्लिक कीजिए। इसके बाद फ्रेंड्स ये जो इसको आप थोड़ा पढ़ लीजिए कि आपकी जो ग्रीवेंस है या कंप्लेंट है इन मैटर से रिलेटेड तो नहीं है। अगर इन मैटर से रिलेटेड होगी तो आपकी जो कंप्लेंट है वो रिजेक्ट कर दी जाएगी। यहाँ पर देखिए ये चेक चेक बॉक्स में क्लिक कीजिए और सबमिट। अब फ्रेंड्स अगले पेज पे आपको यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट सेलेक्ट करना है। सेंट्रल गवर्नमेंट आपने सेलेक्ट कर लिया है। अब उसके बाद फ्रेंड्स जैसा कि मैंने इस वीडियो के पहले बताया कि अपन किस डिपार्टमेंट को अपनी कंप्लेंट भेज रहे हैं उसको यहाँ से सिलेक्ट करना है। तो देखिए यहाँ पूरे पूरे जो सेंट्रल गवर्नमेंट की जितनी भी मिनिस्ट्रीज हैं या डिपार्टमेंट है उनकी पूरी लिस्ट है। तो इस वीडियो में जिस डिपार्टमेंट या मिनिस्ट्री का नाम मैंने आपको बताया है उसको आपको यहाँ से सिलेक्ट करना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर अपनी कंप्लेंट टाइप करनी है। ये जो बड़ा सा एक बॉक्स है इसमें अपनी कंप्लेंट टाइप करनी है और मैं यही बोलूँगा जितना इन्फॉर्मेशन आप दे सके उतना अच्छा रहेगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए इन केस अगर आपने पहले कुछ इसके पहले कंप्लेंट फाइल की थी मतलब इसी पोर्टल पे, तो उस केस में आप उसका रेफरेंस नंबर या फिर जो कंप्लेंट नंबर है वहाँ डाल सकते हैं। साथ साथ में पिछले कंप्लेंट की जो डेट थी या फिर पिछला जो रेफरेंस था आपका नंबर था उसकी जो डेट थी उसको आपको यहाँ सेलेक्ट करना है। और फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए यहाँ चूज़ फाइल जो लिखा हुआ है इस ऑप्शन या बटन का यूज़ करके आप एक पीडीएफ फाइल चार एमबी तक के अटैच कर सकते हैं और अपनी जो कंप्लेंट है जो आप यहाँ पर इस डब्बे में मैं टाइप करेंगे उसके साथ भेज सकते हैं। तो ये जो पीडीएफ फाइल रहेगी ये मतलब आपकी कंप्लेंट से रिलेटेड कोई डॉक्यूमेंट है जो आप को लगता है कि लगाना चाहिए तो आप उसको स्कैन कीजिए, या तो एक स्कैनर का यूज़ कीजिए या फिर स्मार्टफोन में कैम स्कैनर नाम का सॉफ्टवेयर होता है उसको यूज़ करके आप स्कैन्ड फाइल अपलोड कीजिए, पीडीएफ फाइल क्रिएट कीजिए और यहाँ पर अपलोड कीजिए। और एक बार जब आपने सब डिटेल डाल ली है और आप सेटिस्फाइड है कि आपने पूरी तरीके से अपना जो कंप्लेंट है उसको लिख लिया है, सबमिट बटन पे क्लिक कीजिए। हाँ तो फ्रेंड्स एक बार जब आप सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको आपका कंप्लेंट का एक यूनिक रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। और जब वापस आप इस होम बटन पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर इस टाइप के अपने अकाउंट के पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पर देखिए अभी मेरा कोई रजिस्ट्रेशन तो है नहीं, पर आप जो कंप्लेंट रजिस्टर करेंगे उसके मिनिस्ट्री के हिसाब से या डिपार्टमेंट के हिसाब से उसका रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर दिखेगा। जिस दिन आपने शिकायत की थी वो तारीख यहाँ पर दिखेगी।
और अगर मिनिस्ट्री या डिपार्टमेंट ने आपकी कंप्लेंट को क्लोज कर दिया है तो उसकी तारीख यहाँ पर दिखेगी। साथ साथ में फ्रेंड्स, अगर आप अपनी कंप्लेंट से रिलेटेड कुछ रिमाइंडर लॉन्च कराना चाहते हैं तो इसी पेज में आपको दिखेगा। साथ साथ में अगर आप अपनी कंप्लेंट का स्टेटस ट्रैक करना चाहते हैं तो उसकी भी डिटेल्स या उसका भी बटन इसी पेज पे मिलेगा। तो फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर हाँ तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.